हेलो एवरीवन, मैं हूं अनुराग और आप मेरे साथ देख रहे हैं learning lab चैनल। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे किसी फुटेज को स्लो डाउन कैसे करते हैं, फास्ट कैसे करते हैं, या तो स्पीड रैंपिंग का प्रोसेस क्या है, वो चीज़ें आज देख लेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, अपने फुटेजेस को ओपन कर लेंगे। तो मैं अपने डी ड्राइव में जाता हूँ जहाँ मैं फुटेजेस मैंने रखी हैं। तो यहाँ पर मुझे देखना है कहाँ पर है मेरा न्यू प्रोजेक्ट्स, यहाँ पे मेरा और रिजॉल्व का फोल्डर है, यहाँ पे आ जाता है। तो यहाँ पे मेरा कुछ मैंने ये फुटेजेस रखी हैं, यहाँ पे तीन फुटेजेस मेरे पास हैं। तो मैं इन तीनों फुटेज को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के, इंपोर्ट करने के पहले आप सेटिंग में जाके या मेक श्योर कि मैं 24 एफ पी एस में काम करता हूँ, तो यहाँ पे मैंने 24 रखा है। मोस्ट टाइम जो करेक्ट एस्पेक्ट रेशियो होता है वो <clears throat> सॉरी एफ पी एस होता है वो 23.976 का है, तो वो मैं कर लेता हूँ और यहाँ से ये सेव कर देता हूँ। अभी इन फुटेजेस को मुझे लेना है और सिंपली यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। तो मेरे पास तीन फुटेजेस यहाँ पे हैं और इसमें इनकी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। एक 23.976 एफ पी एस में, दूसरी 50 में, एक 24 में। तो अभी चलेंगे अपने एडिट टैब में। एडिट टैब के अंदर आ गया हूँ। तो सबसे पहले जो मैं करने वाला हूँ, ये हमारे पास एक फुटेज है, डबल क्लिक करेंगे तो ये देख पाएंगे और इसकी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। मेटा डेटा जो है यहाँ पे ऑफ भी कर सकते हैं। यहाँ पे मेटा डेटा हम चेक करेंगे 50 एफ पी एस में है, इसका एस्पेक्ट रेशियो क्या है वो भी दिख जाएगा और इसकी जो भी डिटेल्स हैं, कौन से स्टार्ट फ्रेम कौन सा है, एंड फ्रेम कौन सा और कितने फ्रेम्स का फुटेज है, वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको डायरेक्टली यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ। ओके, मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया है। तो हमें फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, इस फुटेज को यहाँ देखते हैं। तो हमें करनी है स्पीड रैंपिंग या स्लो डाउन करना है, लेकिन पूरे फुटेज को हमें स्लो डाउन नहीं करना है। ओनली जो ये पार्ट यहाँ से ये यहाँ पे जंप करता है, ये चीज़ें करनी है। इसके बाद नॉर्मल रखना है, ये फिर थोड़ा सा ऊपर करेगा यहाँ पे पेन को, ये यहाँ पे चीज़ें करनी है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको मिल जा सकता है रिटाइम कंट्रोल का ऑप्शन मिलता है। तो अभी रिटाइम कंट्रोल का जो शॉर्टकट है वो कंट्रोल are है, आप डायरेक्टली यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं या सिंपली यहाँ पे जाके कंट्रोल are press करेंगे तो ऐसा कुछ आपको मिल जाने वाला है। अभी तो फर्स्ट कहाँ से है, फर्स्ट ये, ये जो है पेन है, यहाँ ऑलरेडी ये जंप होता हुआ नज़र आ रहा है जो ये पेन केक है। तो मैं थोड़ा सा प्ले करूँगा, आप एरो केस का यूज करते हुए पीछे और आगे जा सकते हैं। यहाँ से ये यहाँ पे ऑलरेडी आ जाता है। तो यहाँ पे आपको जो ये 100 का ऑप्शन है यहाँ पे जाना है और यहाँ से आपको मिलेगा ऐड स्पीड पॉइंट। तो ये मैंने ऐड स्पीड पॉइंट एक यहाँ पे कर दिया है, ये मुझे नॉर्मल रखना है।
और यहाँ पे जाके एक स्पीड पॉइंट और ऐड करना है मुझे। तो मैं यहाँ जाकर करता हूँ ऐड स्पीड पॉइंट, then यहाँ पे ओके, यहाँ पे एक ऐड स्पीड पॉइंट और कर देते हैं। फाइनली ये जो है ये काफ़ी अच्छा आएगा आई थिंक मुझे। यहाँ पे एक स्पीड पॉइंट ऐड कर देना है और ये यहाँ पे, यहाँ पे भी ऐड स्पीड पॉइंट कर देना है। अभी मैं थोड़ा सा यहाँ से इसको बढ़ा लेता हूँ। अभी जो 100 दिख रहा है, एक्चुअल जो हमारी फुटेज है प्ले हो रही है वो चीज़ 100 है। तो मुझे ऑलरेडी जो ये पोर्शन है यहाँ पे इसको स्लो डाउन करना है, मतलब इसको हमें स्लो मूवमेंट में दिखाना है। स्लो का अभी ये 100 है तो ऑलरेडी 100 से कम करना पड़ेगा इसको हमें, सॉरी 100 से कम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो पोर्शन है ऑलरेडी फिफ्टी, फिफ्टी क्या बोलते हैं हमें, ये 50 एफ पी एस का है, तो ये 50 से नीचे हम 50% के नीचे रखते थे क्योंकि एक सेकंड में twenty, twenty four F P S का काम होता है, तो, तो उस हिसाब से यहाँ पे 50 और मैं अराउंड 45 तक लेके जाऊँगा। अभी प्ले करके मैं ये दिखाता हूँ आपको, ये स्लोली यहाँ पे लैंड कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे चीज़ें हैं, आप यहाँ से ये भी इंक्रीज़ कर सकते हैं, तो अराउंड 40 में रख देता हूँ ये, और यहाँ पर जो पोर्शन है इसको भी बढ़ा देते हैं, 40 के अराउंड रख देंगे। एक चीज़ और है, यहाँ पे मैंने इन्हें बढ़ाया, इन्हें कम भी कर सकते हैं, यहाँ पोर्शन को 120 तक कर सकते हैं, ये देखने में थोड़ा अच्छा लगने लगेगा। चलिए अभी प्ले करके देख लेते हैं कैसा हमारा आउटपुट आया है। यहाँ से एक नॉर्मल स्पीड में ये आगे जाके वापस से स्लो डाउन हुआ है, ये देखिए ये वापस से थोड़ा नॉर्मल स्पीड में और यहाँ से वापस स्लो डाउन हुआ है। ये मूवमेंट काफ़ी कुछ अच्छा लग रहा है मुझे, अगर आप देख पाएंगे तो ये मूवमेंट काफ़ी अच्छा है। ये यहाँ पे ऐसा हो गया। तो ये इस फुटेज के साथ किया था, थोड़ा सा दूसरे फुटेज के साथ एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो मेरे पास एक फुटेज यहाँ पे है, तो इसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप यहाँ पे डायरेक्टली कर लेता हूँ। ओके, तो हमें रिटाइम कंट्रोल के लिए सिंपली सेलेक्ट करना है, प्रेस करना है control R. Okay, control R के बाद हमें स्पीड पॉइंट्स यहाँ पे क्रिएट करने हैं। स्पीड पॉइंट कहाँ से, ये जब यहाँ से काफ़ी स्लो फुटेज, अभी मुझे यहाँ पे स्पीड रैंपिंग के थ्रू जो है ये यहाँ से आई, यहाँ स्पीड अच्छी चाहिए, यहाँ जैसे ये होल्ड करता है मुझे स्लो डाउन करना है इसे। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे ऐड स्पीड पॉइंट कर देंगे और ये ऊपर जब रहेगी यहाँ स्लो रखना है ऑल राउंड। ओके, यहाँ से ये डाउन करता है तो मैं यहाँ एक स्पीड पॉइंट यहाँ पे ऐड कर लूँगा।
ओके, मैंने यहाँ पे मैनुअली किया था, अभी यहाँ पे वो ऐसा भी कर सकते हैं। देखिए कैसे, यहाँ पे हमें स्पीड चाहिए तो अगर यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको ऑप्शन चेंज स्पीड का ऑप्शन मिलता है। डायरेक्टली मैं यहाँ पे 200 कर देता हूँ, यहाँ पे भी आने के बाद मैं कर देता हूँ 200। देखिए अभी कैसा लग रहा, ये स्पीड अच्छी है यहाँ पे नॉर्मल स्पीड, यहाँ से एकदम स्लो डाउन हुआ है और ये ऐसा कुछ होल्ड करता है। उसके बाद धीरे से जब ये इसे डाउन नीचे रखेगा लड़की को लैंड कर ये ओके, तो यहाँ से कुछ ऐसा हो गया। तो ऐसा कुछ कर सकते हैं। सेम मेरे पास एक फुटेज ये भी है, इसमें भी, इसमें भी आप सेम प्रोसेस फॉलो करके कर सकते हैं, जो कि सेम चीज़ है तो मैं यहाँ करके नहीं दिखाने वाला हूँ। एक चीज़ और मैं यहाँ करके आपको दिखाना चाहता था। ओके, एक ग्राफ देखते हैं। तो यहाँ पे अगर राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है रिटाइम करो का एक ऑप्शन मिलता है। अगर ये ड्रॉप डाउन करूँगा तो एक ग्राफ यहाँ पे मिल रहा है, लेकिन इस ग्राफ को नहीं देखना, मैं रिटाइम यहाँ से इसे ऑफ करता हूँ, रिटाइम स्पीड का मुझे एक ग्राफ मिलता है। जो हमें यहाँ पे ग्राफ नज़र आ रहा है, यहाँ पे देखेंगे ग्राफ जो है वो काफ़ी कॉर्नर सा ग्राफ है डायरेक्टली। तो थोड़ा इसे स्मूथ आउट करना है, तो स्मूथ आउट कैसे करेंगे, तो हमें इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है पर्टिकुलर, और यहाँ पे ऑप्शन मिलता है आपको और यहाँ पे क्लिक कर देना, तो ये चीज़ें स्मूथ हो जाएंगी। मैं इन सारे पॉइंट्स के साथ यहाँ पे कर देता हूँ ऐसा। तो अब इस, इस फुटेज को अगर प्ले करेंगे तो जो बीच में जो सडनली वो हो रहा था, क्या बोलते हैं स्पीड रैंपिंग, मतलब सडनली हो रही थी, वो स्मूथनेस इसके अंदर आ गई है तो पता नहीं चल रही है। लेकिन इसकी वजह से थोड़ा सा लुक वाइज ख़राब हो गया। तो क्या करेंगे, यहाँ से आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे तो इसको यहाँ जो बेजियर मिलता है इसको भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं कुछ ऐसा कर देता हूँ। तो जो आज का वीडियो था हमने इसमें स्पीड रैंपिंग को देखा, किसी फुटेज को स्लो डाउन कैसे करना है और फास्ट फॉरवर्ड कैसे करना है, ये चीज़ें हमने इसमें देख ली। तो काफ़ी सिंपल और आसान था। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, ख्याल रखिए अपना और सेफ रहिए।